अब big bang theory के अंतर्गत क्या कहा गया है मैं थोड़ा सा आपको बता दूं। यहां पर बिग बैंग सिद्धांत की देखिए अगर बात होती है तो बिग बैंग सिद्धांत में यह कहा गया कि पहले संपूर्ण ब्रह्मांड जो है एक, एक ही बिंदु पर समाहित था, एक ही बिंदु पर संपूर्ण ब्रह्मांड समाहित था। और इस बिंदु को क्या कहा गया? इस बिंदु को सिंगुलैरिटी कहा गया, सिंगुलैरिटी विलक्षणता कहा गया, विलक्षणता या सिंगुलैरिटी कहा गया। ठीक है, हाँ बिल्कुल big bang theory. और big bang theory दी गई किसके द्वारा? जॉर्ज लेमेंटर के द्वारा दी गई, जॉर्ज लेमेंटर। ठीक है, नाम ध्यान रखें, पूछा जाता है। तो इसने ये कहा कि पूरा का पूरा ब्रह्मांड एक ही पदार्थ में एक ही केंद्र पर समाहित था। और आप देखिए किसी भी चीज को, आप किसी भी चीज को लगातार फैली हुई चीज को आप एक ही केंद्र पर लेके आएंगे तो उसका घनत्व बढ़ता चला जाएगा। और जब घनत्व में वृद्धि होगी और उसके बावजूद भी आप उसको दबाते चले जाएंगे, उसके बावजूद भी आप उसको दबाते चले जाएंगे तो एक निश्चित घनत्व के बाद उसमें और ज़्यादा घनत्व वृद्धि नहीं होगी। और जो वृद्धि नहीं होगी वो क्या कहलाता है? क्रांतिक घनत्व कहलाता है। क्या कहलाता है? क्रांतिक घनत्व। ठीक है, किसी भी वस्तु पर आप दबाव लगाते चले जाइए, आयतन में कमी करते चले जाइए, तो एक निश्चित सीमा तक उसके घनत्व में वृद्धि होगी, लेकिन उसके बावजूद भी आप उसको प्रेस करेंगे तो वो और ज़्यादा घनत्व में प्राप्त नहीं होगी। तो उसको हमने क्या बोल दिया? क्रांतिक घनत्व बोल दिया। मतलब ऐसा घनत्व जिसके आगे और कोई वो और ज़्यादा घनत्व में वृद्धि नहीं होगी। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो सिंगुलैरिटी थी अपने क्रांतिक घनत्व को प्राप्त कर चुकी थी और इतना ज़्यादा दबाव इसमें हुआ कि इसमें फिर क्या हो गया? विस्फोट हो गया। ठीक है, तो इसने ये बताया कि लगभग 13.7 बिलियन वर्ष पहले इसके अंदर एक विस्फोट हुआ और विस्फोट के तहत इससे चारों तरफ पदार्थ जो है फैलते चले गए। चारों तरफ पदार्थ यहाँ पर क्या हो गए? फैलते चले गए। इस प्रकार से पदार्थ यहाँ पर फैलते चले गए। जब विस्फोट यहाँ पर हुआ तो विभिन्न प्रकार के क्या हुआ? विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स का निर्माण हुआ, आयंस का निर्माण हुआ, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बने। और इन न्यूट्रॉन के आपस में, आपस में जुड़ने से यहाँ पर परमाणु का निर्माण हुआ। क्या बन गया? परमाणु बन गया। ठीक है, किसी भी चीज में विस्फोट हुआ, आयंस बिखर गए और ये आयंस जब धीरे धीरे करके आप देखेंगे कि प्रकृति में प्रत्येक वस्तु जो है वो अपना आकार कम करना चाहती है, तो इसी स्थिति में आप देखेंगे कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन इस प्रक्रिया के दौरान, इस विस्फोट के दौरान प्राप्त हुए थे, उन्होंने आपस में जुड़कर एक परमाणु का निर्माण कर लिया, परमाणु का निर्माण कर लिया। और परमाणु का अपना द्रव्यमान होगा, परमाणु का जब अपना द्रव्यमान होगा तो किसी भी वस्तु में अगर द्रव्यमान प्राप्त होता है तो इस वस्तु के अंदर क्या आ जाता है, गुरुत्व बल प्राप्त होता है। और गुरुत्व बल जब प्राप्त होगा तो वो या तो आकर्षण का काम करेगा या विकर्षण का काम करेगा। ठीक है, अब इस आकर्षण की दृष्टि में आप देखिए, मान लीजिए यहाँ पर हाइड्रोजन मौजूद था और हाइड्रोजन आपस में जुड़ती चली गई, तो यहाँ पर हाइड्रोजन के, हाइड्रोजन के समस्थानिक बनना शुरू हुए, हाइड्रोजन के समस्थानिकों का निर्माण शुरू हुआ। मतलब समस्थानिक आप जानते ही हैं, one H one, one H two और वन एच थ्री, जिसको हम बोलते हैं, इसको बोलते हैं हाइड्रोजन, इसको बोलते हैं ड्यूटेरियम, ड्यूटेरियम और इसको बोलते हैं ट्राइटियम, ट्राइटियम। ठीक है, तो इस प्रकार से जब हाइड्रोजन के समस्थानिक बनना शुरू हुए और ये हाइड्रोजन के समस्थानिक जब आपस में जुड़ने लगे और इसके जुड़ने से क्या हुआ, हीलियम का निर्माण हुआ, तो भारी मात्रा में ऊर्जा प्राप्त हुई। ठीक है, तो आगे देखिए इसको, जब हाइड्रोजन के समस्थानिक आपस में जुड़ना शुरू हुए और इस जुड़ने की प्रक्रिया को हमने क्या बोल दिया, नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया शुरू हुई, नाभिकीय संलयन। तो जब न्यूक्लियर फ्यूजन शुरू हुआ, नाभिकीय संलयन की क्रिया शुरू हुई, तो इससे एक तो हीलियम की हमको प्राप्ति हो गई और साथ में भारी मात्रा में क्या प्राप्त हुई, ऊर्जा प्राप्त हुई। ठीक है, अब लगातार लगातार आप देखेंगे, लगातार जब नाभिकीय संलयन की क्रिया होती रही तो एक चमकदार पिंड का निर्माण हो गया, तारे का निर्माण हो गया, तारे बन गए। अब लगातार जब तारों का झुंड हो गया, तारों का झुंड बन गया, तो तारों के झुंड को ही हमने क्या बोल दिया, आकाश गंगा बोल दिया, आकाश गंगा। तो यहाँ पर विभिन्न प्रकार की आकाश गंगा या गैलेक्सीज का निर्माण होता चला गया। इस प्रकार से ब्रह्मांड का निर्माण हुआ है और ये लगातार विस्तार होता ही चला जा रहा है, लगातार विस्तार होता चला जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे, मैंने बताया आयंस थे, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन थे, जुड़ गए परमाणु, परमाणु का अपना द्रव्यमान होगा तो द्रव्यमान होगा तो आकर्षण बल काम करेगा और आकर्षण बल काम करेगा तो आपस में वो जुड़ गए और जुड़ने की प्रक्रिया नाभिकीय संलयन कहलाई और नाभिकीय संलयन से ऊर्जा प्राप्त हुई, तो ऊर्जा प्राप्त हुई तो वही तारों का निर्माण हो गया और तारों के विभिन्न प्रकार के झुंड बन गए। उसी झुंड को हमने क्या बोल दिया, गैलेक्सी बोल दिया या आकाशगंगा बोल दिया।